अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोग से शेयर करूंगी easy and delicious chicken bread ball की रेसिपी। इसे बनाना एकदम आसान है और इसकी अंदर की फीलिंग एकदम लाजवाब है। तो आइए देखते हैं इस डिलीशियस रेसिपी को हमें कैसे बनाना है। यहाँ पर हमने एक प्रेशर कुकर लिया है, इसमें हम 250 ग्राम चिकन डाल देंगे। यहाँ पर हमने बोन के साथ चिकन को इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो बोनलेस भी ले सकते हैं। तो अब हमें इसमें हाफ़ टी स्पून नमक और एक टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देना है और एक कप पानी डालेंगे, यानी कि 250 फिफ्टी एम एल, और इसे हम मिक्स कर देंगे। और इसके बाद हमें इसे लिड से कवर करके गैस के ऊपर रख देना है और चार से पाँच मिनट के लिए हमें इसे अच्छे से गला लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर चिकन जो है काफ़ी अच्छे से गल गया है, ये देखिए आप देख सकते हैं। तो अब हमें चिकन को श्रेड कर लेना है और यखनी को हमें अलग कर लेना है। तो हमने यहाँ पर एक मिक्सी का जार लिया है, इसमें हमें सारे चिकन को इस तरह से हड्डियों से रिमूव करके डाल देना है। आप चाहे तो इसे हाथों से भी श्रेड कर सकते हैं, जैसे आपको आसानी हो, लेकिन हमने इसे मिक्सी जार में श्रेड करना है। तो ये देखिए हमने सारे चिकन को इस तरह से अलग कर लिया है और इसका जो यखनी है इसका हम इस्तेमाल बाद में करेंगे, तो इसे हमें फेंकना नहीं है, अभी हम इसे एक साइड में रख देंगे। तो ये देखिए हमने चिकन को इस तरह से दो से तीन सेकंड के लिए मिक्सी जार को चलाया था और इस तरह से श्रेड कर लिया है। तो अब हमने यहाँ पर एक पैन लिया है, इसमें हमें एक टेबल स्पून Butter डाल देना है और Butter मेल्ट होने के साथ ही हम इसमें एक मीडियम साइज का चॉप किया हुआ प्याज डाल देंगे। आप यहाँ पर Butter की जगह तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। प्याज को हमने थोड़ी देर के लिए सॉफ्ट कर लिया है। तो अब हम इसमें एक टीस्पून चॉप किया हुआ लहसुन डाल देंगे और लहसुन को भी हमें थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेना है। और लहसुन जैसे ही फ्राई हो जाएगा हम इसमें एक टेबल स्पून मैदा डाल देंगे। यहाँ पर हमने गैस के फ्लेम को लो रखा है और लो फ्लेम पे हम मैदे को एक मिनट के लिए रोस्ट कर लेते हैं, जब तक कि इसमें से अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पर मैदे को अच्छे से भून लिया है। तो अब हम इसमें आधा cup chicken का यखनी डाल देंगे जो हमने बचा करके रखा था और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपके पास चिकन का यखनी नहीं हो तो आप यहाँ पर सिंपली milk ऐड कर लीजिएगा। तो इस तरह से हम स्पैचुला से दबा दबा कर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें कोई भी मैदे का लम्स नहीं रहना चाहिए। तो अब हम इसमें वन फोर टी स्पून नमक डाल देंगे और वन फोर टी स्पून काली मिर्च का पाउडर और वन फोर टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। अगर आपके पास red chilli flakes हो तो आप लाल मिर्च का पाउडर की जगह उसे भी डाल सकते हैं और इन सारी चीज़ों को हमने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें श्रेड किया हुआ चिकन डाल देंगे। बहुत ही मज़ेदार फीलिंग बन कर के तैयार होती है। ज़रूर से आप इस मेथड से ट्राई कीजिएगा। और इसी के साथ हमें यहाँ पर एक table spoon red chilli sauce डाल देना है और दो टेबल स्पून tomato ketchup डालेंगे। और थोड़ा सा हम इसमें सब्ज़ी डालेंगे। तो यहाँ पर एक टेबल स्पून चॉप किया हुआ गाजर और एक टेबल स्पून चॉप किया हुआ शिमला मिर्च डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को हमें खूब अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अभी हमने गैस के फ्लेम को लो रखा है। लो फ्लेम पे हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद हम गैस के फ्लेम को मीडियम करके इसे एक मिनट के लिए पका लेंगे। तो यहाँ पर बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही डिलीशियस फिलिंग बन करके तैयार हुआ है। तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद थोड़ा ये और थिक हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने एक ब्रेड के स्लाइस लिया है। इस तरह से हमें इसके साइड को कट कर लेना है। तो यहाँ पर हमें इस तरह से पहले सारे ब्रेड को कट करके रख लेना है। अब हमें यहाँ पर ब्रेड को थोड़ा सॉफ्ट कर लेना है तो हम इसके ऊपर थोड़ा सा पानी के छींटे मारेंगे। यहाँ पर हमें ब्रेड को पानी के अंदर डालने की ज़रूरत नहीं है, वरना ये सॉफ्ट होकर पानी के अंदर ही टूटने लगते हैं। तो इस तरह से हमने हाथों से प्रेस करते हुए इसे थोड़ा सा पतला और सॉफ्ट कर लेना है। ये देखिए हल्का हल्का हम पानी के छींटे मारकर इसे सॉफ्ट कर लेंगे। इसके बाद हमें इसमें फिलिंग डालना है तो हमने यहाँ पर एक टेबल स्पून फिलिंग रखा है और हमने यहाँ पर मोजरेला चीज़ को इस तरह से क्यूब शेप में कट करके रखा था तो उसको हमने सेंटर में रख दिया है और थोड़ा सा फिलिंग से हमें इस तरह से कवर कर देना है। यहाँ पर आप चीज़ को स्किप भी कर सकते हैं या फिर क्यूब चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें चारों साइड से इसे उठाते हुए फोल्ड कर देना है हल्के हल्के हाथ से। ब्रेड जो है भीगने की वजह से काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं, जो आसानी से इस तरह से फोल्ड हो जाएँगे। ये देखिए, जिस तरह से हम कर रहे हैं उसी तरह से आप इसे फोल्ड कीजिएगा तो आसानी से ये फोल्ड हो जाते हैं और इस तरह से हमें टाइट हाथों से इसे दबाते हुए गोल कर लेना है। ये देखिए, इस तरह से हम पहले बना करके रख लेंगे। इसके बाद हमें इसमें ब्रेड की कोटिंग करना है। तो ब्रेड जो है गीला है, इससे आसानी से इसमें ब्रेड क्रम की कोटिंग हो जाती है। तो हाथों से प्रेस करते हुए आप इसमें ब्रेड क्रम की कोटिंग कर लीजिएगा। इस तरह से आप पहले बना करके सारे रख लें। इसके बाद हमें इसे फ्राई करना है। तो हमने यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे तेल को गर्म कर लिया था और मीडियम फ्लेम पे ही हम इसे फ्राई करेंगे। लो फ्लेम पे हमें इसे फ्राई नहीं करना है, वरना ब्रेड जो है काफ़ी सारा तेल को ऑब्जर्व कर लेंगे। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे गोल्डन होने तक के। तो ये देखिए हमने इसे उलट पलट कर गोल्डन होने तक के फ्राई कर लिया है।
तो इसी तरह से हम बचे हुए सारे ब्रेड बॉल को फ्राई कर लेते हैं। बहुत ही बेहतरीन ब्रेड बॉल बन करके तैयार होता है। इसकी अंदर की फीलिंग एकदम लाजवाब होती है। ज़रूर से आप ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर हम आपको एक कट करके दिखाते हैं कि ये अंदर से एकदम चीज़ी बन करके तैयार हुआ है। ये देखिए, आप देख सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस chicken bread बॉल बन करके तैयार होती है। ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को वन टाइम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।